नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का मेरे YouTube channel compo tricks में। दोस्तों, बड़े दिनों के बाद आप लोगों से मिलना हुआ है। सबसे पहले तो आप सभी को मेरी तरफ से Holi की ढेरों शुभकामनाएं। Holi को अपनों के साथ मनाएं, रंगों के साथ मनाएं, सेफ रहें, सेफ खेलें, इसलिए हैप्पी Holi, सेफ Holi. दोस्तों, आज की मेरी इस वीडियो का टॉपिक भी कुछ इसी तरह का रंगारंग होने वाला है। आप लोगों ने थंबनेल में देख लिया होगा। दोस्तों, आज मैं बताने वाला हूं किस तरह से आप इस तरह का Holi का बैनर, आप खूबसूरत सा बैनर अपने mobile से बना सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, अपने mobile से बना सकते हैं इस तरह का खूबसूरत सा बैनर, और इसे आप अपने सोशल मीडिया अकाउंट पर ट्विटर, फेसबुक, इंस्टाग्राम कहीं पर भी आप शेयर कर सकते हैं और लोगों को ढेरों शुभकामनाएं दे सकते हैं। ठीक है दोस्तों, बने रहिएगा वीडियो में, वीडियो थोड़ा सा भी स्किप मत कीजिएगा। बहुत ही सिंपल, बहुत ही आसान तरीका है, बहुत ही दो मिनट में बनकर तैयार हो जाता है इस तरह का बैनर, और खूबसूरत सा बैनर लगता है देखने में, एकदम प्रोफेशनल लगता है जैसे आपने कहीं से फ्लेक्स कराया हो। ठीक है दोस्तों, चलिए वीडियो शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है, अगर अब तक आप लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब न कर रखा हो तो नीचे लाल बटन का रेड आइकन दिख रहा होगा आपको सब्सक्राइब बटन का, इस पर आपने प्रेस कर देना है। उसके साथ में बेल वाले आइकन को जरूर प्रेस करना है, वहां से ऑल नोटिफिकेशन को ऑन कर लेना है। ठीक है दोस्तों, वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों, यहाँ पर आपको पड़ने वाली है एक एप्लीकेशन की जरूरत जिसका नाम है पिक्सल लैब। इस एप्लीकेशन के बारे में मैंने ऑलरेडी आपको बता रखा है। फिलहाल मैं आपको यहाँ पे सबसे पहले बताता हूँ, आपको गूगल पर जाकर अपने Holi के लिए एक बैकग्राउंड सेलेक्ट कर लेना है। Holi बैनर के लिए सिंपली आपने यहाँ पर जाकर टाइप करना है Holi और इसको आपने सर्च कर लेना है। इसके बाद आपने चले जाना है इमेजेस पर, और इमेजेस पर जैसे क्लिक करेंगे यहाँ पे Holi के रिलेटेड बहुत सारी इमेजेस आ जाएंगी। ठीक है फ्रेंड्स, उसके बाद आपने स्क्रॉल डाउन करके नीचे आना है। यहाँ पे देखिए काफ़ी सारे लोगों की इस तरह से Holi की पिक्चर्स आ जाएंगी आपके सामने। आपने लेनी है सिंपली यहाँ पे कलर वाला बैकग्राउंड। ठीक है दोस्तों, जिससे आपका बैकग्राउंड अच्छा सा लगे, खिला खिला सा। फॉर एग्जाम्पल चलिए मैं इस फोटो पे क्लिक कर लेता हूँ। आप ध्यान रहे इस फोटो को डायरेक्ट अपलोड नहीं कर सकते हैं, अदरवाइज़ आपको कॉपीराइट आ सकता है। आपने इस इमेजेस में कुछ ना कुछ क्रिएटिविटी दिखानी होगी, कुछ ना कुछ मर्ज करना होगा, इसके साथ कुछ नई इमेज आपने क्रिएट करनी होगी। ठीक है फ्रेंड्स, उसके लिए करना क्या है, सिंपली इस पिक्चर को डाउनलोड कर लेना है। डाउनलोड करने के लिए आपने इस पर क्लिक करके रखना है थोड़ी देर। उसके बाद देखिए यहाँ पे ऑप्शन आएगा डाउनलोड इमेज, इस पर आपने क्लिक कर देना है और यहाँ से ये पिक्चर डाउनलोड हो जाएगी। ठीक है फ्रेंड्स, इस तरह से ये मैंने डाउनलोड कर लिया है। नीचे स्क्रॉल डाउन करेंगे, इसी तरह से मिलता जुलता आप इमेजेस यहाँ से ले सकते हैं। देखिए इसको मैं एक बार क्लिक कर देता हूँ और इसको भी मैं इसी तरह से सिलेक्ट करके डाउनलोड कर लेता हूँ। ठीक है फ्रेंड्स, इस तरह से यहाँ पे मैंने इसको डाउनलोड कर लिया है। चलिए अब देखिए ये मैंने कलर ले लिया है, बैकग्राउंड ले लिया है। आप जो चाहें Holi के रिगार्डिंग आप यहाँ से ले सकते हैं। चलिए मैं एक, एक पिचकारी ले लेता हूँ, यहाँ पे मैं लिख देता हूँ पिचकारी। ठीक है फ्रेंड, तो इसी तरह से Holi के रिगार्डिंग आप पिचकारी भी यहाँ पे सर्च कर सकते हैं। इन सब का कहाँ यूज़ होगा अभी मैं आपको बताने वाला हूँ, कैसे कैसे आपका यूज़ होगा, ये पिचकारी होगी कहाँ जाएगी ये सब। ठीक है, अपनी मनपसंद पिचकारी आप यहाँ से ले सकते हैं। फॉर एग्जांपल मैं इस पर क्लिक कर देता हूँ और इस पर डाउनलोड। ठीक है फ्रेंड्स, ये मैंने यहाँ पे डाउनलोड कर दिया।
चलिए फ्रेंड्स, इतना कर लेने के बाद आपने सिंपली करना क्या है, अब आपको बताता हूँ किसी भी इमेज का बैकग्राउंड कैसे रिमूव करते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, उसके लिए भी मैंने ऑलरेडी वीडियो बना रखी है। अगर अब तक आप लोगों ने मेरी वो वीडियो ना देखी हो, मैं आई बटन में उसका लिंक दे दूंगा, आप वहाँ पर जाके इसका देख सकते हैं। चलिए मैं बताता हूँ वो कौन सी एप्लीकेशन इसकी आपको जरूरत पड़ने वाली है। हम इसको प्रेस करके नीचे आ जाते हैं। ठीक है, चलिए हम चलते हैं उस एप्लीकेशन के बारे में। यहाँ पे देखिए दोस्तों, रिमूव बैकग्राउंड के नाम से एक एप्लीकेशन है, इसको मैंने ओपन कर लिया है। इजीली प्ले स्टोर से आपको मिल जाएगी, अदरवाइज मैं डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक दे दूंगा, वहाँ से जाके आप इसको डाउनलोड कर सकते हैं। सिंपली आपने करना क्या है, अपलोड इमेज पर क्लिक कर देना है, जिस भी पिक्चर का आपने बैकग्राउंड रिमूव करना हो। मैं यहाँ पर आपको बता दूँ कि मैं यहाँ पर जो भी मैंने पिचकारी डाउनलोड करी थी उसका मैं बैकग्राउंड रिमूव करने वाला हूँ। इसके लिए सिंपली अपलोड इमेज पर क्लिक करना है और गैलरी पर चले जाना है। देखिए, ठीक है फ्रेंड्स, इस तरह से मैंने इसका बैकग्राउंड रिमूव कर दिया है। अब इस पिक्चर को मैं अपनी पिक्चर में यूज़ कर सकता हूँ, मर्ज कर सकता हूँ, वहाँ पे मुझे किसी भी तरह का copyright नहीं आएगा। ध्यान रखिए दोस्तों, किसी भी पिक्चर को आप सेम टू सेम कभी भी यूज़ नहीं कर सकते हैं। फ्यूचर में या प्रेजेंट में कभी भी आपको copyright स्ट्राइक आ सकता है, खामखा आपकी मेहनत बेकार हो सकती है। ठीक है फ्रेंड्स, चलिए इसको डाउनलोड करते हैं। जैसे डाउनलोड पे क्लिक करेंगे, ये थोड़ी देर में आपको डाउनलोड यहाँ पे हो जाएगा। ठीक है, जस्ट वंस ये दिखा दिया इसने सैंपल। ठीक है फ्रेंड्स, इस तरह से ये बन चुका है। चलिए अब उसके बाद क्या करना है, सिंपली आपने चले जाना है पिक्सल लैब एप्लीकेशन पर। देखिए ये मैंने एप्लीकेशन यहाँ पे ओपन कर ली है। कुछ इस तरह का इंटरफेस यहाँ पे आता है जैसे आप फर्स्ट टाइम ओपन करेंगे। ठीक है फ्रेंड्स, आप यहाँ पे काफ़ी सारी रेशो आती हैं। देखिए यहाँ पे नीचे की तरफ जाएंगे, जैसे आ, इस पे इमेज साइज का एक ऑप्शन आता है। ठीक है, यहाँ पे कस्टम है। यहाँ पे जाने के बाद आप देख लीजिए यूट्यूब चैनल का बैनर है, फेसबुक कवर आर्ट है, गूगल प्लस का है, ट्विटर हेडर साइज, कुछ भी तरह का यहाँ पे बना सकते हैं। फिलहाल हम रैंडमली एक आपको बना के दिखाते हैं। वन बाय वन का रेशो है, इसी रेशो में मैं आपको बना के दिखाने वाला हूँ। इसके लिए फ्रेंड्स आपने करना क्या है, जो अभी आपने इमेज को डाउनलोड करा है बैकग्राउंड को, उसको सबसे पहले यहाँ पे सिलेक्ट कर लेना है। प्लस वाले आइकन पर जाएंगे और यहाँ पे चले जाना है गैलरी। ठीक है फ्रेंड्स, डाउनलोड। देखो फ्रेंड्स, ये मैंने यहाँ पे पिक्चर ली है। अब मुझे यहाँ पे यूज़ कैसे करना है, देखिए मैं सेम टू सेम पिक्चर को यूज़ नहीं करूँगा, यहाँ से मैं थोड़ा सा करूँगा इसको क्रॉप। ये मैंने इनके हैंड्स यहाँ से मैंने हटा दिए। ठीक है, राइट क्लिक करेंगे और ये पिक्चर यहाँ पे आ चुकी है। देखिए आप इसको स्क्रॉल करके बड़ा कर सकते हैं, अपने अकॉर्डिंग इसको यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं। चलिए अब एक पिक्चर मैंने और डाउनलोड कर रखी है, उसको मैं प्लस करके फिर से ले लेता हूँ गैलरी पे जाके। देखिए इसको भी हमने यहाँ से राइट क्लिक करके यहाँ से ले लिया। देखिए ठीक है फ्रेंड्स, अब इसके बाद सिंपली आपने करना क्या है, इन दोनों को आपस में कर देना है मर्ज। मर्ज करने के लिए देखिए ऊपर राइट साइड में आपको दिख रहा होगा मर्ज का ऑप्शन, इस पर आपने क्लिक कर देना है। यहाँ पे क्लिक करने के बाद बीच वाले ऑप्शन पे आपने क्लिक करना है। इसके बाद इन दोनों को सिलेक्ट करने के बाद इसके बाद मर्ज वाले ऑप्शन पर क्लिक करके इन दोनों को पूछेगा are you sure you want to merge the select objects, मतलब कि आप इनको मर्ज करना चाहते हैं, मतलब इनको जोड़ना चाहते हैं। तो उसके बाद सिंपली आपने कर देना है ओके। ठीक है, ओके करते ही ये आपकी पिक्चर मर्ज हो जाएगी और वापस से मर्ज वाले ऑप्शन पर जाके इसको क्लिक कर देना। देखिए अब ये पिक्चर यहाँ पे मर्ज हो चुकी है। अब सिंपली आपने करना क्या है, अब आपने जो आपने पिक्चर का बैकग्राउंड रिमूव किया था पिचकारी का, उसको भी आपने यहाँ पे सिंपली लगा देना है। अपने अकॉर्डिंग इसको आगे पीछे एडजस्ट कर सकते हैं। चलिए मैं उसको पहले एडजस्ट कर देता हूँ। गैलरी में जाएंगे, जहाँ से आपने पिक्चर रिमूव करी थी वहाँ से आपने उसको उठा लेना है। देखिए कुछ इस तरह से आपका ये सिलेक्ट हो जाएगा। देखा, इसको भी हमने यहाँ पे यूज़ कर लिया। अब अपने अकॉर्डिंग इसको छोटा बड़ा करके कहीं पर भी इसको यूज़ कर सकते हैं पिक्चर को। ठीक है, इस तरह से आप इस पिक्चर का यूज़ कर सकते हैं। उसके बाद देखिए आपने करना क्या है, सबसे ज़रूरी है बात जो आप यहाँ पे टेक्स्ट लिखने वाले हैं। ठीक है, मैंने यहाँ पे क्या किया है, अपने यूट्यूब चैनल का नेम देना है। यहाँ पे आप चाहें कुछ भी चैनल का नेम दे सकते हैं या फिर ना भी देना चाहें तो आप सिंपली विश करना चाहते हो तो सिंपली यहाँ पे टेक्स्ट लिख सकते हैं। अब देखिए आधे से ज़्यादा लोगों को ये नहीं पता होगा, वो बेचारे इसमें कन्फ्यूज़न में रहते हैं कि मुझे हिंदी टाइपिंग नहीं आती, मैं हिंदी में टाइप कैसे करूँ। तो भैया हिंदी टाइपिंग करने को बोलता कौन है? भैया आपने सिंपली चले जाना है गूगल वाली दीदी के पास और गूगल वाली दीदी को जाके यहाँ पे बोलना है, जहाँ पे उनको टाइप करके बताना पड़ेगा दीदी को। दीदी को बोलना पड़ेगा, देखिए यहाँ पे क्या बताना है दीदी को, दीदी को लिखना है हिंदी टू इंग्लिश ट्रांसलेशन। ठीक है, इस तरह से गूगल वाली दीदी को आप जैसे बताएंगे वो समझ जाएंगी, अपने आप आपको ले चले जाएंगी। देखिए अपनी वेबसाइट पे translate dot google dot C O dot in. ठीक है, सिंपली आपने जाके इस पर क्लिक कर देना है, कुछ नहीं करना, और बस यहाँ पे आप इसको टाइप करते रहिए। वैसे ही जैसे हम अपनी इंडियन इंग्लिश लिखते हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल मैं यहाँ पे लिखना चाहता हूँ आप सभी को मेरी तरफ से, ठीक है, देखिए कैसे लिखते हैं, जैसे आप मैसेज टाइप करते हैं, पहले मैसेज का ज़माना होता था, एसएमएस सर्विस होती थी, उसी तरह से करना है। आप सभी को मेरी तरफ से, ठीक है, नीचे देखिए हिंदी में अपने आप टाइप होता रहेगा, आपको बिल्कुल भी चिंता करने की ज़रूरत नहीं है कि आपको हिंदी आती हो चाहे ना आती हो, आप किसी भी लैंग्वेज में यहाँ से टाइप करके ट्रांसलेट कर सकते हैं। ठीक है, चलिए मैं पूरा लिख देता हूँ। आप सभी को मेरी तरफ से Holi की ढेरों शुभकामनाएं।
ठीक है, ये देखिए अब सिंपली आपने इस जो यहाँ पे ट्रांसलेट हुआ इस पर आपने प्रेस करके रखना है, इसको यहाँ आपने ऑल सेलेक्ट करके यहाँ से कर लेना है इसको कॉपी, बस हो गया। उसके बाद चले आना है वापस से पिक्सल लैब पर और यहाँ पे जो आपने न्यू टेक्स्ट किया था इस पर डबल क्लिक करेंगे और इसको कर देंगे क्रॉस और यहाँ पे इसको कर देना है पेस्ट। लो जी, बस आपका काम हो गया ख़त्म। इसको कर दीजिए नीचे, ठीक है। लो जी, इसको अपने हिसाब से आप सेटिंग कर सकते हैं। देखिए अब किस फ़ॉन्ट को कितना रखना है, कितना बड़ा रखना है, छोटा रखना है, वो आप अपने हिसाब से देख लीजिए। चलिए साइज़ हम थोड़ा सा बड़ा कर लेते हैं और एक चीज़ और करेंगे, इसका अलाइनमेंट देखिए सेंटर में कर देते हैं, ठीक है। देखिए इस तरह सेंटर में कर दिया हमने। साइज़ आप इसका थोड़ा सा बड़ा कर दीजिए। लो जी, साइज़ हमने इसका कर दिया है बड़ा थोड़ा सा। और उसके बाद आपने करना क्या है, अगर आप चाहते हैं ये पिक्चर नीचे लाना तो नीचे ला सकते हैं। जी हाँ, बिल्कुल नीचे ला सकते हैं। इसको नीचे की तरफ कर दीजिए, यहाँ पे लीजिए पिक्चर यहाँ पे हो गई। अब इसको लिखा हुआ आपका यहाँ पे आ जाएगा। थोड़ा सा और अट्रैक्टिव करने के लिए इसका कलर आप चेंज कर सकते हैं। कलर आप ब्लैक या ब्लू, ब्लैक रख दें, ज़्यादा दिखेगा। और उसके बाद इसमें एक चीज़ और करना है आपने, थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन नीचे की तरफ करेंगे तो यहाँ पर लग जाएगा स्ट्रोक, इसको आपने कर देना है इनेबल, ठीक है। स्ट्रोक में कलर ले लेना है आपने अपने पसंद का। देखिए पीला ले लिया, रंगों का त्यौहार था, कुछ रंगारंग कार्यक्रम कर दें आप। देखिए रेड कर दिया, जो आपको अच्छा लगे। मैं आपको सजेस्ट करूँगा वाइट करें, वाइट में कंट्रास्ट ज़्यादा आएगा। इसका स्ट्रोक भी थोड़ा सा ज़्यादा कर दें ताकि ज़्यादा अच्छे से दिखे। लो जी, ठीक है। अब एक चीज़ और कर दें इसमें, इसमें लगा दें आप शेडो। शेडो लगाने के बाद देखिए इसका कुछ अलग ही अट्रैक्शन हो जाएगा, ठीक है। इस पिक्चर को थोड़ा सा ऊपर एडजस्ट कर देते हैं क्योंकि ऊपर देखिए ऑलमोस्ट एडजस्ट हो चुका है। इसको थोड़ा सा हम छोटा करके यहाँ पे एडजस्ट कर लेते हैं ताकि ये लिखा हुआ भी यहाँ पे अच्छा लगे और साथ में Holi के पास पिचकारी ना हो तो फिर मज़ा ही बेकार है, ठीक है। चलिए अब यहाँ पे मैंने करना क्या है, अब देखिए मैं यहाँ पे अपने चैनल का नेम भी लगाने वाला हूँ। उसको कैसे लगाएंगे, सबसे पहले मैं यहाँ पे लोगो लगाने वाला हूँ। गैलरी पे जाऊँगा, देखिए फ्रेंड्स मैंने यहाँ पे लगा दिया अपने चैनल का लोगो। आप अपने हिसाब से जो भी यहाँ पे लगाना चाहें वो यहाँ पे लगा सकते हैं, ठीक है। सिंपली टेक्स्ट पे जाके मैंने यहाँ पे कर देना है अपने चैनल का नेम टाइप compo Tricks, ठीक है फ्रेंड्स। फ़ॉन्ट आप जो लेना चाहें, देखिए नीचे की तरफ आएंगे, यहाँ पे ए बी फ़ॉन्ट आएगा। यहाँ पे सिलेक्ट करने के बाद आपने चले जाना है जो भी फ़ॉन्ट आपको पसंद आ रहा हो उस फ़ॉन्ट को। फॉर एग्जांपल मैंने ये फ़ॉन्ट यहाँ पे सिलेक्ट कर दिया, कलर इसका चेंज कर देंगे ताकि थोड़ा और अट्रैक्ट लगे देखने में। देखिए कलर में चले गए, जो आपको कलर पसंद हो वो कलर लगाइए यहाँ पे। चलिए एक कलर हम यहाँ पे लगा देते हैं ताकि यहाँ पे देखने में भी अच्छा लगे और दूर से विजिबल भी हो। ठीक है, चलिए, और इस पे हमें एक बार स्ट्रोक लगाना होगा ताकि दूर से दिखाई दे सके। अब देखिए इसमें ब्लैक कलर ऑटोमेटिक कॉम्बिनेशन के साथ आएगा ये। ठीक है, इसका साइज हमने थोड़ा सा बड़ा कर देना है यहाँ पे, लीजिए। ठीक है फ्रेंड्स, यहाँ पे मैंने इसका साइज भी बड़ा कर दिया है। देखिए अब अपने हिसाब से इसको आगे पीछे करके एडजस्ट कर सकते हैं। इसमें देखिए अब मैं अपनी ये फ़ोटो लगाने वाला हूँ। फ़ोटो कैसे रिमूव करना है, बैकग्राउंड कहीं पर भी आप खड़े होकर खिंचवा सकते हैं फ़ोटो और उसका बैकग्राउंड इजीली रिमूव कर सकते हैं। रिमूव करने का मैंने तरीका बता दिया है। रिमूव बैकग्राउंड अगर आपकी एप्लीकेशन पर जाना है, वहाँ पर फ़ोटो अपलोड करके पिक्चर का बैकग्राउंड रिमूव हो जाता है। ठीक है फ्रेंड्स, उसके बाद देखिए दोस्तों आपने करना क्या है, सिंपली प्लस वाले आइकन पर क्लिक करना है और यहाँ पर चलना है गैलरी में। गैलरी में जाने के बाद फिर से आपने ले लेनी है फ़ोटो। फॉर एग्जांपल मैंने ये यहाँ पे फ़ोटो ले लिया है। ठीक है, इस तरह से फ़ोटो आप भी यहाँ पे एडजस्ट कर सकते हैं, लगा सकते हैं। ठीक है, ऑलमोस्ट मेरा बैनर बनके तैयार है। इसमें जितने भी डेकोरेशन करना चाहें कम है, क्योंकि कलर का कॉम्बिनेशन है, Holi का त्यौहार है, जितना कलरफुल बैकग्राउंड रखेंगे उतना ही अट्रैक्ट करेगा। ठीक है दोस्तों, बाकी कोशिश करें जितना सिंप्लिसिटी रख सके, थोड़े बहुत कलर लगाएं उसमें ताकि लिखा हुआ भी दिखे। ठीक है दोस्तों, चलिए इसमें एक चीज़ और कर देता हूँ मैं। एक ऑलरेडी मैंने यहाँ पे पिक्चर रखा हुआ था पिचकारी का, एक पिचकारी और लगा देता हूँ। लेफ्ट में लगाया है, राइट में लगा देता हूँ, थोड़ा इससे कॉम्बिनेशन अच्छा हो जाएगा। देखिए ये पिचकारी मैंने रखा था डाउनलोड करके पहले से, इसका मैंने बैकग्राउंड रिमूव कर रखा है। ये अगर यहाँ लगा देंगे तो दोनों तरफ से पिचकारी हो जाएगा, थोड़ा अच्छा सा हो जाएगा। ठीक है, लो जी मेरा बैनर ऑलमोस्ट बनके तैयार है। इसमें आपने सिंपली कुछ नहीं करना है, सब कुछ बन चुका है। यहाँ पर सिंपली आपने ऊपर चले जाना है सेव वाले आइकन पर, देख रहे होंगे इस पर आपने क्लिक करना है और यहाँ पे चले जाना है सेव एज इमेज। जैसे इस पर क्लिक करेंगे यहाँ पे आपसे पूछेगा कस्टम, इस पर आपने क्लिक करके आपने चले जाना है अल्ट्रा पर, ताकि एक हाई डेफिनेशन हाई रेजोल्यूशन आपकी पिक्चर जेपीजी फाइल में यहाँ पे सेव हो जाए। सेव टू गैलरी करते ही आपकी पिक्चर सेव हो जाएगी गैलरी में।
फ्रेंड्स, कितनी आसानी से हमने अपने mobile से ही Holi का खूबसूरत सा बैनर बना लिया है। इस तरह से आप अपने mobile से ही खूबसूरत सा बैनर बना सकते हैं और अपने सोशल मीडिया अकाउंट पर या यूट्यूब पर बैनर को अपलोड कर सकते हैं। ठीक है दोस्तों, इसी के साथ आज की वीडियो खत्म करते हैं और अगली वीडियो में फिर मुलाकात होगी इसी तरह की टिप्स और ट्रिक्स के साथ। अगर अब तक आप लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब ना कर रखा हो तो प्लीज सब्सक्राइब कर लें, साथ ही notification bell icon को जरूर प्रेस करें। चलिए दोस्तों, फिर मुलाकात होगी इसी तरह की वीडियो के साथ। देखते रहिए compo Tricks. आप सभी को Holi की ढेरों शुभकामनाएं।